गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, जय हिंद। शुरुआत करते हैं आज के टेस्ट पेपर संख्या दस की। ऐप पे निःशुल्क टेस्ट पेपर दे रखे हैं, डेली एक टेस्ट पेपर हम लोग हल कर रहे हैं पूरे पैटर्न का। तो पहला सवाल है बच्चों, सबका आभार, अभिनंदन, नमन। पहला प्रश्न है, आयत की लंबाई व चौड़ाई का अनुपात चार अनुपात तीन है, ठीक है। लंबाई अनुपात चौड़ाई वो कितना है? चार अनुपात तीन। लंबाई हो गई चार एक्स, चौड़ाई हो गई तीन एक्स, ठीक है। लंबाई चार एक्स, चौड़ाई तीन एक्स। यदि उनका परिमाप बयालीस है, परिमाप बराबर क्या होता है? दो कोष्टक लंबाई प्लस चौड़ाई, तो दो इंटू लंबाई है चार एक्स प्लस चौड़ाई है तीन एक्स बराबर लिख दो बयालीस, तो दो इंटू सात एक्स बराबर बयालीस, सात दूनी चौदह, एक्स बराबर बयालीस, एक्स आ गया बयालीस बटे चौदह, एक्स आ गया आपके तीन। अब जब बच्चों एक्स तीन आ गया आपके, तो पूछा क्या है? अच्छा, तो यहां हम एक्स का मान अपने कितना आया तीन, तो लंबाई कितनी आ गई चार इंटू तीन बारह, और चौड़ाई कितनी आ गई तीन इंटू तीन नौ। तो मैं यही लिख देता हूं। क्षेत्रफल क्या होता है आयत का? लंबाई इंटू चौड़ाई, ये कितना हो गया बारह इंटू नौ, बारह नौ एक सौ आठ, और सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर स्क्वायर या वर्ग सेमी, ये आपका आंसर आ गया भैया, ठीक है। भुजा ज्ञात सही करी एक बच्चे ने, लेकिन आगे हमें पूछा इसका क्षेत्रफल, तो लंबाई इंटू चौड़ाई बारह इंटू नौ एक सौ आठ। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है प्रतिशत का प्रश्न है भैया, आसान लेकिन अच्छा प्रश्न है, समझते हैं इसको। प्रतिशत बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कह रहा है एक परीक्षा में सतहत्तर प्रतिशत विद्यार्थी अंग्रेजी में, चौसठ प्रतिशत विद्यार्थी गणित में पास हुए और दोनों विषय में ते, तेरह प्रतिशत फेल हुए। यदि कुल 432 विद्यार्थी पास हुए यदि कुल 432 विद्यार्थी पास हुए, पास कितने हुए? 432 विद्यार्थी पास हुए, तो कुल विद्यार्थी कितने हैं ये हमें पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है बच्चों? कुल विद्यार्थी कितने थे ये हमें पूछ रहा है। ठीक है, कुल विद्यार्थी कितने थे ये हमें पूछ रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये ध्यान रखना। प्रश्न में कह रहा है बच्चों कि अगर एक परीक्षा में 77% अंग्रेजी में पास हुए हैं, 64% पास हुए हैं गणित में, और दोनों में पास नहीं बल्कि कह रहा दोनों में फेल हुए हैं 13%। दोनों में फेल कितने प्रतिशत हुए हैं बच्चों? 13%। यदि कुल चार सौ बासठ विद्यार्थी पास हुए तो कुल विद्यार्थी कितने थे? इसको समझना बेटा बहुत अच्छा प्रश्न है, सुनिएगा भाई। सबसे पहले तो ये देखो अंग्रेजी, ठीक है, बात करते हैं हम अंग्रेजी की। अंग्रेजी में बात करते हैं पास और फेल की। कुल विद्यार्थी प्रतिशत में कितना मानते हैं? 100। ठीक है, कुल विद्या, मैं पहले लिख देता हूं, चलो इस सवाल को थोड़ा समझें, बहुत अच्छा प्रश्न है। माना कुल विद्यार्थी है 100, भाई बाकी सब में कोई भी चीज है उसको एक्स मानते हैं, प्रतिशत में हम कितना मानते हैं? 100। माना कुल विद्यार्थी कितने हैं? 100, जिन्होंने परीक्षा में, पेपर में, एग्जाम में बैठे। अब गणित के बारे में वो क्या बात कर रहा है बच्चों? गणित में कह रहा है भैया, मैं लिख देता हूं पास और फेल, उत्तीर्ण और अनुत्तीर्ण। ठीक है, गणित में क्या कह रहा है प्रश्न में दिए अनुसार, पहले अंग्रेजी, अंग्रेजी, अंग्रेजी में क्या कह रहा है बच्चों, ये कितने परसेंट पास हुए? 77%। तो फेल कितने होंगे? 100 माइनस सतहत्तर, तेईस परसेंट फेल होंगे। कुल 100 मानना है, अंग्रेजी में पास 77 कह रहा फेल हो गए 23, गणित में पास 64 कह रहा है तो फेल हो गए 36। जबकि दोनों विषय में देखो अंग्रेजी में फेल कितने ये 23, गणित में फेल है 36। अच्छा, दोनों में फेल कितने हैं बच्चों? दोनों विषय में अंग्रेजी और गणित दोनों में फेल कितने दे रहा है बच्चों? ये प्रश्न में कह रहा है 13। अभी तक मेरे ख्याल से कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अक्सर आता है और थोड़ा ट्रिकी है, इसको एक दो बार समझ के रटोगे तो ही होगा यह सवाल। माना कुल विद्यार्थी है 100, 100 मान लो, माफ कीजिएगा मैंने एक्स लिख दिया, 100 मानना है, मैंने जल्दबाजी में एक्स लिख दिया। प्रतिशत में हम हमेशा कितना मानेंगे? 100। याद रखें प्रतिशत में कोई भी चीज 100 मानेंगे, बाकी किसी में कोई भी चैप्टर में मानना है उसको एक्स मानोगे। प्रतिशत में हम कुल विद्यार्थी कितना मानेंगे? 100। ठीक है, मैंने एक्स जल्दबाजी में लिख दिया था, 100 मानना है प्रतिशत में, कुल विद्यार्थी 100 माने, कह रहा 77% पास हुए, फेल कितने होंगे? 100 माइनस सतहत्तर, 23। गणित में पास हुए 64, तो फेल कितने हुए?
छत्तीस, दोनों में फेल हुए तेरह परसेंट, ये हमें दे रखा है। तो बेटा ध्यान दें, कुल अनुत्तीर्ण कितने होंगे? ये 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 जो सूत्र टाइप है इस, इसको आप रट लेना, इसको आप रट लेना, ठीक है। ये जो मैं बता रहा हूं, कुल अनुत्तीर्ण क्या होते हैं बच्चों कि विज्ञान में कितने अनुत्तीर्ण हुए, विज्ञान सॉरी अंग्रेजी कह रहा, अंग्रेजी में कितने अनुत्तीर्ण हुए प्लस गणित में कितने अनुत्तीर्ण हुए माइनस दोनों में फेल कितने हुए हुए। ये रट लेना, ये एक चीज आप रट लेना कि कुल अनुत्तीर्ण, इसमें ये ट्रिक रट लेना, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। इसमें कुल अनुत्तीर्ण कितने होंगे, अंग्रेजी में फेल कितना हुआ प्लस गणित में फेल कितना हुआ माइनस दोनों में फेल। अंग्रेजी में कितने हैं तेईस, गणित में है छत्तीस माइनस तेरह, इसको जोड़ देते हैं भैया, ये कितना हो गया छियालीस। कुल फेल कितने हुए छियालीस, भाई तेईस में तेरह गया दस, दस और छत्तीस छियालीस। अब छियालीस हुए हैं फेल, तो कुल पास कितने हुए होंगे बच्चों, सौ है, छियालीस फेल हुए तो सौ माइनस छियालीस पास कितने हुए होंगे चौपन, चौपन जने पास हुए होंगे। कितने जने पास हुए होंगे चौपन। यहां तक फिर समझे, अब ये सवाल हो गया, मैं एक बार दोबारा समझाता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है भाई। प्रतिशत में है तो सौ मानना है, कुल विद्यार्थी कितने हैं सौ, अंग्रेजी में कह रहा है सतहत्तर परसेंट पास तो फेल हो गए सौ माइनस सतहत्तर तेईस, गणित में पास चौसठ परसेंट, प्रश्न में दिया वही लिख रहा हूं, फेल हुए सौ माइनस चौसठ बराबर छत्तीस, दोनों में फेल कह रहा प्रश्न में दिया है तेरह, तो कुल अनुत्तीर्ण कितने होंगे अंग्रेजी में प्लस गणित में माइनस दोनों, ये ट्रिक याद रखें। तो तेईस प्लस छत्तीस माइनस तेरह आगे छियालीस, अब सौ में छियालीस फेल हुए पास कितने हुए होंगे चौपन। हमें पास की संख्या क्यों निकाल, क्यों हमें पास की संख्या दी, तो चूंकि चौपन जने उत्तीर्ण या पास होने पे कुल विद्यार्थी हमने कितने माने हैं सौ, सौ है, इसलिए एक जना पास होने पर कुल कितने हैं सौ बटा चौपन, इसलिए पास कितना हो रहा है चार सौ बत्तीस पास होने पर कुल कितने हैं सौ बटा चौपन इंटू चार सौ बत्तीस, इसका भाग इसमें जाएगा आठ बार, सौ इंटू आठ, आठ सौ। बिल्कुल सही जवाब, और खूब सारे बच्चों ने आंसर दिया है। इसमें कोई ज्यादा लंबा चौड़ा सूत्र वगैरह नहीं, न कोई लंबी चौड़ी ट्रिक है, लेकिन ये सवाल मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसमें ये चीज याद रखनी और इसको करना आना चाहिए, ठीक है। सौ माना कुल विद्यार्थी, अंग्रेजी में सतहत्तर पास तो फेल सतहत्तर घटा देंगे सौ में से तेईस, गणित में चौसठ पास तो फेल हो गए सौ माइनस चौसठ छत्तीस, दोनों में फेल छत्तीस है। कुल अनुत्तीर्ण की ट्रिक याद रखना कि पहले विषय में अनुत्तीर्ण, अनुत्तीर्ण मतलब वही फेल प्लस दूसरे विषय में अनुत्तीर्ण माइनस दोनों में अनुत्तीर्ण।
तो तेईस प्लस छत्तीस माइनस तेरह छियालीस, छियालीस फेल है सौ में पास कितने होंगे? सौ माइनस छियालीस चौपन। तो चूंकि चौपन पास होने पे कुल कितने हैं? सौ, एक पास होने पे कुल है सौ बटा चौपन, इसलिए पास कितने हैं? चार सौ बत्तीस, चार सौ बत्तीस पास होने पे सौ बटा चौपन इंटू चार सौ बत्तीस, ठीक है। तो ये आसान प्रश्न है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ये कंफ्यूजिंग है, आपको लगता है कि हम कर लेंगे लेकिन ये कई बार दिक्कत देता है, ठीक है। चलिए हम आगे चलते हैं भैया। अगला प्रश्न है तीसरा, ये तो आसान प्रश्न है लेकिन इंपॉर्टेंट, अनुपात और क्षेत्रफल आयतन दोनों का मिक्स प्रश्न है। सुनिएगा, प्रश्न में कह रहा है दो वृत्त है, क्या दे रहा है बच्चों? दो वृत्त, उनकी त्रिज्याओं का अनुपात है पांच अनुपात सात, त्रिज्याओं का अनुपात कितना है? पांच अनुपात सात, तो उसके क्षेत्रफलों का अनुपात पूछा है, क्षेत्रफलों का अनुपात। तो भैया वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है प्यारे बच्चों? पाई आर स्क्वायर। वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है बच्चों? पाई आर स्क्वायर, ठीक है। यहां आप देखें और त्रिज्याओं का अनुपात क्या है? पांच अनुपात सात। त्रिज्याओं का अनुपात कितना है? पांच अनुपात सात। सुनिए, वृत्त का क्षेत्रफल है पाई आर स्क्वायर, वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है? पाई आर स्क्वायर। त्रिज्या का अनुपात है पांच अनुपात सात। तो यहां क्या हो रहा है? बाकी चीज छोड़ो, त्रिज्या की बात कर रहा, आर का स्क्वायर हो रहा है, तो यहां क्षेत्रफल में भी क्या होगा बच्चों? इनका स्क्वायर होगा, मतलब पांच का स्क्वायर प्लस सात का स्क्वायर। यहां आर स्क्वायर है तो यहां पे भी त्रिज्या स्क्वायर होगा, तो पांच का स्क्वायर अनुपात सात का स्क्वायर, पच्चीस अनुपात गुण पचास, ठीक है, ये आपका आंसर। चलिए अब अगला प्रश्न करते हैं भैया। सेक तीस सीधा मान है भैया, सेक तीस, सेक तीस किसका उल्टा होता है? कॉस तीस का। कॉस तीस क्या होता है बच्चों? कॉस तीस होता है साइन साठ, ठीक है। देखो तो साइन साठ होता है रूट तीन बटा दो, साइन साठ है रूट तीन बटा दो, तो कॉस तीस भी रूट तीन बटा दो, इसका उल्टा है ये, तो हो जाएगा दो बटे रूट तीन। ये शायद कल परसों के टेस्ट में यही मान एग्जैक्ट आया था। थीटा वाली टेबल आप लोग पक्का रटें, पक्का कंठस्थ करें। कई बच्चे आंसर दे रहे हैं पच्चीस बटा उनपचास पिछले सवाल का बिल्कुल सही जवाब है बेटा। चलिए इसके बाद अगला सवाल है, प्रायिकता का। एक पासा डाइस जो होता है, जो अपने सांप सीढ़ी लूडो वगैरह खेलते हैं, जिसमें एक से लेकर छह तक प्यारे बच्चों परिणाम आते हैं, उसकी बात कर रहा है। एक पासे को हवा में उछालने पर दो या दो से बड़ी संख्या, देखो यहाँ इस भाषा को समझें, दो दो या दो से बड़ी मतलब दो को लेना है और दो से बड़ी को भी लेना है, दो या दो से बड़ी मतलब दो को लेना है, दो से बड़ी कहता तो दो को नहीं लेते, दो या दो से बड़ी मतलब दो, तीन, चार, पांच और छह, ये पांच संख्या है। तो प्रायिकता कितनी होगी, पांच बटा कुल कितना है छह, ये आपका आंसर। अगला प्रश्न है, आसान लेकिन अच्छा प्रश्न है, बीजगणित का है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सूत्र याद होने चाहिए बेटा इसमें। बीजगणित, त्रिकोणमिति और क्षेत्रफल आयतन, ये तो तीनों सूत्रों पे आधारित है। कह रहा ए प्लस बी बराबर पांच है, ए बी बराबर नौ है, तो A square plus B square का मान बताएं। ठीक है, बोर्ड पे ध्यान दें, इसमें सूत्र सीधा क्या लगेगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर A square plus B square plus two A B. A plus B की जगह कितना मान रखेंगे, पांच, पांच का स्क्वायर बराबर A square plus B square plus two A B की जगह मान लिखेंगे नौ, पांच का स्क्वायर पच्चीस बराबर A square plus B square plus नौ दूनी अठारह, अठारह प्लस का उधर जाएगा माइनस पच्चीस माइनस अठारह बराबर A square plus B square, घटाया कितना आया सात, A square plus B square कितना आ गया सात। ठीक है, चलिए अब हम आगे चलते हैं। साठ डिग्री का समपूरक कोण, ध्यान दें पूरक और संपूरक की बात करते हैं। संपूरक कोणों का योग कितना होता है 180 डिग्री, जिनका योग 180 डिग्री वो संपूरक, तो 60 का संपूरक कितना होगा बच्चा 120 डिग्री। संपूरक कोणों का योग कितना होता है ये, और पूरक का योग कितना होता है 90, ये भी याद रखें। पूरक कोणों का योग कितना होता है, पूरक कोणों का योग तो 90 होता है, जैसे 60 होता तो 60 का पूरक कितना होता है 30, संपूरक का योग 180 होता है तो 60 का संपूरक 120।
ये फिर एक बहुत अच्छा प्रश्न है। आय और खर्च का जो सवाल है है आसान, गुणा भाग है, बस बड़ा सवाल है, कैलकुलेटिव है, लेकिन आसान और बहुत अच्छा प्रश्न है। प्रश्न है ए व बी की आय का अनुपात तीन अनुपात पांच है। सुनिएगा, जो आय है, इनकम है, तनख्वाह है ए और बी की, उसका अनुपात है बच्चों तीन अनुपात पांच। तो ए की आय तीन एक्स, बी की आय कितनी मान ली पांच एक्स। ठीक है, याद रखें जो अनुपात दे रखा होता है वही हम मान लेते हैं बच्चों। ए और बी की आय का अनुपात तीन अनुपात पांच है, तो ए की मान ली तीन एक्स, बी की मान ली पांच एक्स। ठीक है, प्रत्येक की बचत कितनी? हजार रुपए। प्रत्येक की बचत कितने रुपए है? हजार रुपए है भैया प्रत्येक की बचत, ये ध्यान रखें। प्रत्येक की बचत कितने रुपए है? हजार रुपए। अब कह रहा खर्चों का अनुपात एक अनुपात दो है, तो याद रखें खर्च क्या होता है बच्चों? खर्च हमेशा होता है आय माइनस बचत। अरे भैया तनख्वाह कितनी है, खर्च का अनुपात, खर्च क्या होता है? खर्च होता है तनख्वाह कितनी, आय कितनी, उसमें से महीने के अंत में बचा कितना, उसका अंतर ही तो खर्चा निकलेगा। तो खर्च क्या होता है? आय माइनस बचत। तो ए का खर्च क्या हो जाएगा बच्चों? ए की आय हमने कितनी मानी? तीन एक्स माइनस बचत कितने रुपए? हजार। बी का खर्चा हमने कितना माना बच्चों? चार एक्स माइनस हजार। कह रहा है खर्च का अनुपात, खर्चों का अनुपात एक अनुपात दो है। जो खर्च का अनुपात है बच्चों वो है एक अनुपात दो। अनुपात को बटे में लिख सकते हैं, तो ए बटा बी का जो खर्चा है, ए का है तीन एक्स माइनस हजार बटा चार एक्स माइनस हजार बराबर है एक बटा दो। दो भिन्न संख्याएं बराबर है तो वज्र गुणा होगी तिरछा गुणा, दो गुणा व तीन एक्स माइनस हजार से बराबर एक गुणा व चार एक्स माइनस हजार से, ये हो गया छह एक्स माइनस दो हजार बराबर चार एक्स माइनस हजार। चार एक्स प्लस का उधर गया माइनस का, छह एक्स माइनस चार एक्स बराबर दो हजार माइनस के इधर आया प्लस का, दो हजार माइनस हजार, तो दो एक्स बराबर हजार, एक्स आ जाएगा हजार बटे दो, एक्स आ गया पांच सौ, एक्स कितना आया पांच सौ। ठीक है, तो अब हमें ए और बी की आय ज्ञात करनी है। किसकी आय? ए और बी की। तो ए की आय कितनी मानी हमने, वहां देखो तीन एक्स, तो तीन इंटू पांच सौ कितनी आ गई पंद्रह सौ। बी की आय कितनी होगी पांच एक्स, तो पांच इंटू पांच सौ पच्चीस सौ।
ठीक है, दोनों का योग पूछा है तो योग कितना होगा बच्चों, पच्चीस सौ और पंद्रह सौ का योग हो जाएगा चार हजार। भाई पच्चीस सौ और पंद्रह सौ है तो योग कितना आ जाएगा, चार हजार रुपए। ये आपका आंसर है। वेरी गुड, खूब सारे बच्चों ने आंसर दिया है भैया, बहुत बढ़िया। आंसर निकल के कितना आ जाएगा, चार हजार। कुछ बच्चों ने आठ हजार दिया है, नहीं बेटा शायद चार हजार होगा। आप देखें इसमें ए अनुपात बी कितना दे रखा आई देखो इस सवाल को मैं एक बार दोबारा समझा देता हूं आप लोगों को, अच्छा प्रश्न था, सुनिएगा। ए और बी के आय का अनुपात है तीन अनुपात पांच, तो आय मान ली तीन एक्स पांच एक्स, प्रत्येक की बचत हजार है, खर्चा क्या होता है, खर्च क्या होता है प्यारे बच्चों, वो होता है आय माइनस बचत। भाई आय तनख्वाह कितनी, उसमें से बचा कितना वो घटाओ तो वही तो खर्च है। ए का खर्च आ गया आई तीन एक्स माइनस बचत हजार, बी का खर्च आई, अच्छा पांच एक्स मान लिया मैंने, बिल्कुल बिल्कुल यहां गड़बड़ कर दी। ये तीन, सुनिएगा, तीन अनुपात पांच है, यहां हमने देखो यहां गड़बड़ करी हमने, ध्यान दें बेटा, यहां देखो, हालांकि अगर चार मानते तो सही है, लेकिन हमने यहां पांच एक्स आई मानी, यहां हमने जल्दबाजी में कितना लिया, चार एक्स लिया है, तो इसको हम कितना लेंगे, पांच एक्स। यहां आप समझ रहे हैं, चार ले लिया था जो कितना लिया, पांच एक्स। तो इस सवाल को दोबारा कर लेते हैं, देखें जल्दबाजी में हमने संख्या गलत ले ली, अगर हम चार लेते तो बिल्कुल सही जवाब है, लेकिन हमने लिया कितना है, पांच की जगह मतलब चार ले लिया। आई कितनी बेटा, पांच एक्स मानी, हमने यहां जल्दबाजी में चार एक्स ले लिया। वापिस कर लेते हैं इसको, कोई दिक्कत नहीं, तीन, तीन एक्स माइनस हजार। भाई खर्चा पूछा है, ए और बी का अनुपात जो है खर्चों का वो दिया कितना है, खर्च का अनुपात एक अनुपात दो, ए का खर्च कितना है तीन एक्स माइनस हजार बटा बी का खर्च है पांच एक्स माइनस हजार बराबर एक बटा दो, दोनों का वज्र गुणा होगा, दो किससे गुणा होगा, तीन एक्स माइनस हजार से, और एक किससे गुणा होगा, पांच एक्स माइनस हजार से, छह एक्स माइनस दो हजार बराबर पांच एक्स माइनस हजार, ले जाओ उधर छह एक्स माइनस पांच एक्स बराबर दो, दो हजार माइनस का इधर आया प्लस का, दो हजार माइनस हजार, छह एक्स में से पांच एक्स एक्स, एक्स बराबर दो हजार माइनस हजार, हजार आ गया, एक्स का मान आ गया हजार। तो ध्यान दें जो आई है ए की वो कितनी आ जाएगी बच्चों, तीन एक्स मतलब तीन इंटू हजार बराबर तीन हजार, आठ हजार वाला बच्चा बिल्कुल सही था, शाबाश। <laughs> चार हजार वाला नालायक कूदता ही है बदमाशों। ध्यान दें पांच इंटू हजार पांच हजार, तो ध्यान दें योग कितना वास्तव में आएगा, तीन हज़ार प्लस पांच हज़ार, आठ हज़ार आपका योग आएगा। ठीक है, ये ध्यान दें। चलिए कोई बात नहीं, मानवीय त्रुटि होती रहती है, लेकिन ध्यान दें। ठीक है, चलो कई बच्चे कह रहे हैं सर आगे चलो, समझ में आ गया। तो भाई सुने, हमने यहाँ क्या करा, जल्दबाजी में पांच एक्स की जगह चार एक्स ले लिया, वो एक मानवीय त्रुटि थी। बाकी सवाल मेरे ख्याल समझ में आ गया होगा। ए और बी का अनुपात तीन अनुपात पांच है, तीन एक्स और पांच एक्स मान लिया, बचत हजार है, खर्च क्या होता है आई माइनस बचत, ए का खर्चा आई तीन एक्स माइनस बचत हजार, बी का खर्चा पांच एक्स माइनस हजार, खर्चों का अनुपात एक अनुपात दो, खर्च को अनुपात को बटे में लिख सकते हैं, तो ये लिख दिया तीन एक्स माइनस हजार बटा पांच एक्स माइनस हजार बटा बराबर एक बटा दो, इसको हल किया, एक्स का मान हजार आया, तो ए की आई तीन एक्स तीन इंटू हजार तीन हजार, बी की आई पांच एक्स तो पांच इंटू हजार पांच हजार, योग तो आठ हजार। आंसर इसका करेक्ट आठ हजार है। जल्दबाजी में हमने गलत कर दिया था इसको, ये ध्यान देना है। कैलकुलेशन में एक भी शब्द ऊपर नीचे लिया तो गए काम से। चलिए अगला प्रश्न है, ये बिल्कुल आसान प्रश्न है बेटा। चाल को किलोमीटर प्रति घंटे में दे रखा है और हमें मीटर प्रति सेकंड बदलना है। बिल्कुल आसान प्रश्न है, नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा इसको मीटर प्रति सेकंड बदलना है। तो बेटा किलोमीटर प्रति घंटे से मीटर प्रति सेकंड बदलने के लिए हम किससे गुणा करते हैं चाल को, पांच बटा अठारह से, अठारह कम अठारह, अठारह पॉइंट नब्बे, तो उत्तर कितना आएगा पच्चीस मीटर प्रति सेकंड। उत्तर कितना आएगा पच्चीस मीटर प्रति सेकंड। समय कार्य का सवाल है बच्चों अगला, ये आसान सवाल है बिल्कुल। तीन व्यक्ति दिए हैं, तीनों का अलग अलग का समय दिया है काम करने का, ए बी सी है, वो दस पंद्रह तीस दिन में काम करते हैं, तो तीनों मिलकर उसे कितने दिन में पूरा करेंगे। बोर्ड पे ध्यान दें। तो भाई सीधा ही मैं लिख देता हूं, A plus B plus C का एक दिन का कार्य क्या हो जाएगा बच्चों, कि सीधा एक बटा दस प्लस एक बटा पंद्रह प्लस एक बटा तीस, दो है तो दो जोड़ते हैं, तीन है तो तीनों को जोड़ लेते हैं, आसान है। लसब कितना आ जाएगा, भिन्नों की जोड़ करनी, हरों का लसब लेना, दस पंद्रह तीस का लसब तीस, दस का भाग तीस में तीन बार, तीन को एक से किया तीन, पंद्रह का भाग तीस में दो बार, दो को एक से किया दो, तीस का भाग तीस में एक बार, ये छह बटा तीस आया एक बटे पांच भाग। ये एक दिन का समय, एक दिन का कार्य आया है, तो कुल समय इसका उल्टा होगा पांच दिन। ठीक है, कुल समय कितना आ जाएगा पांच दिन। आसान सवाल था भैया। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। घातांक का प्रश्न है। प्रश्न है प्यारे बच्चों, ग्यारहवां प्रश्न क्या कह रहा है, एक बटा दो की घात माइनस तीन, बिल्कुल आसान। देखो एक नियम बताया था मैंने, एक की घात माइनस एम है, एक बटा एक की घात माइनस एम है। जब हर में हर में घात का चिन्ह माइनस का, उसको अंश में ले जाओगे तो घात का चिन्ह किसका होगा, प्लस का। भाई नियम क्या है घातांक का, ऊपर से नीचे लाएं या नीचे से ऊपर ले जाएं, घात का चिन्ह चेंज होगा, प्लस है तो माइनस होगा, माइनस है तो प्लस होगा। तो एक बटा एक की घात माइनस एम माइनस है, ऊपर लेके गए तो ये घात का चिन्ह किसका हो गया, प्लस का। तो ये क्या हो गया, दो की घात तीन, मतलब दो इंटू दो इंटू दो। उत्तर निकल के कितना आ गया बच्चों, आठ। चलिए अब अगला प्रश्न करते हैं। बिल्कुल सही जवाब, खूब सारे बच्चों ने आंसर दिया, वेरी गुड। ये चक्रवृद्धि ब्याज का प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अच्छा प्रश्न है, मतलब आसान लेकिन अच्छा प्रश्न है। सुनिएगा भाई, हम साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज निकालना हमें आता ही है। एक चीज याद रखें, जनसंख्या वाला जो सवाल है वो सदैव चक्रवृद्धि ब्याज की दर से जो करते हैं, मतलब चक्रवृद्धि ब्याज का जो सूत्र है उसी से करेंगे। एक तो जनसंख्या का सवाल कि भाई किसी गांव या शहर की जनसंख्या इतनी है, वो इतने प्रतिशत की दर से बढ़ रही है, तो उसमें सूत्र में सौ प्लस ले लेते हैं। कई बार यह भी कहता है बच्चों कि गांव की जनसंख्या इतने प्रतिशत की दर से घट रही है, तो वो दर सौ माइनस कर लेते हैं। भाई ब्याज निकालते समय हम सौ प्लस करते हैं, लेकिन अगर कहता है गांव की जनसंख्या इतनी वो पच्चीस प्रतिशत की दर से बढ़ रही तो कितना लेंगे, सौ प्लस पच्चीस, एक सौ पच्चीस। और कह रहा है पच्चीस प्रतिशत की दर से कम हो रही है तो सौ माइनस पच्चीस कितना ले लेंगे, पिचहत्तर। तो एक शहर की वर्तमान जनसंख्या चौबीस हजार है, पच्चीस प्रतिशत वार्षिक की दर से बढ़ रही है, तो दो वर्ष में कितनी बढ़ेगी? तो ये चक्रवृद्धि मिश्रधन वाला सूत्र लगा देना, चक्रवृद्धि मिश्रधन बराबर पी कोष्टक एक प्लस आर बटा सौ की घात टी। चक्रवृद्धि मिश्रधन जो है पी कोष्टक एक प्लस आर बटा सौ की घात टी, यही सूत्र है बच्चों। पी मूलधन कितना है चौबीस हजार इंटू पच्चीस प्रतिशत की दर से बढ़े तो सौ प्लस पच्चीस कितना एक सौ पच्चीस बटा सौ, दो वर्ष कह रहा है तो एक सौ पच्चीस बटा सौ, काटा इसको पच्चीस से पांच बटे चार, पांच बटे चार, चार इंटू अच्छा चार का भाग दिया पहले इसमें कितना है छह बार छह चौक चौबीस, फिर चार का भाग दिया इसमें बेटा कितना है पंद्रह सौ, ये कितना हो गया पंद्रह सौ इंटू पांच पच्चीस, गुणा कर लो इसको, ये कितना आ गया? तीन सौ पिचहत्तर, पीछे दो ज़ीरो, सैंतीस हज़ार पाँच सौ। तो हमें ये नहीं पूछा है कि जनसंख्या कितनी हुई, अगर पूछता जनसंख्या कितनी हुई तो तो क्या होता है बच्चों, मिश्रधन पूछ रहा है, हमें पूछ रहा है जनसंख्या कितनी बढ़ी, हमें क्या पूछ रहा है बच्चों, जनसंख्या कितनी बढ़ी। तो बढ़ी कितनी है, मतलब जनसंख्या में वृद्धि कितनी हुई है कि भाई कुल कितनी हो गई है बढ़ के सैंतीस हजार पाँच सौ माइनस पहले कितने थी चौबीस हजार, तो बढ़ी कितनी घटाया तो तेरह हजार पाँच सौ। ये ध्यान दें। तो जनसंख्या का सवाल जो है वो सदैव चक्रवृद्धि ब्याज वाले सूत्र से करना है। एक तो वो चीज, दूसरा बच्चों जनसंख्या के साथ अगर ऐसा भी कहता है, जनसंख्या कई बार ये कहता है कि प्लॉट की कीमत चार लाख है या एक स्कूटर की कीमत चालीस हजार है, उसमें इतने प्रतिशत की दर से बढ़ोतरी हो रही है या इस इतने प्रतिशत की दर से घट रही है, समझ रहे हैं बात को? तो सौ प्लस ले लो, दर बढ़ रही है तो, घट रही है तो सौ माइनस ले लो और इसको हल कर लो आप। चलिए अगला प्रश्न, ये प्रतिशत का प्रश्न है, इसमें ट्रिक बताई हुई भैया, और ये सवाल अक्सर आते हैं, सीधा ट्रिक है इसमें। वृद्धि होती है तो सौ प्लस लेते हैं, कमी होती है तो सौ माइनस लेते हैं। कह रहा शक्कर, शक्कर की कीमत में पच्चीस प्रतिशत कमी होने पर खपत में कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी करेंगे, मूल्य वृद्धि ना हो। हमें प्रथम दृष्टिया क्या लगता है कि यार कीमत में पच्चीस परसेंट की कमी हुई है तो खपत में भी कितने परसेंट बढ़ोतरी कर लो, पच्चीस परसेंट। नहीं नहीं, इतना फर्जी सवाल थोड़ी देगा वो, हमेशा ध्यान देना ये पच्चीस परसेंट है तो उत्तर हमेशा अलग आएगा, ठीक है। तो ध्यान दें, कमी कह रहा है, देखो कमी कह रहा है प्यारे बच्चों, तो x बटा सौ माइनस एक्स इंटू सौ ये होता है। x कितना है पच्चीस बटा सौ माइनस x कितना है पच्चीस इंटू सौ, तो पच्चीस बटा पिचहत्तर इंटू सौ, पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस तीन पिचहत्तर, सौ बटा तीन, तैतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत हमें खपत में क्या कर देनी चाहिए, वृद्धि, ठीक है। तैतीस पॉइंट तीन तीन बिल्कुल सही जवाब बच्चों। अगला प्रश्न करते हैं भैया, ये देखो वर्गमूल है, दशमलव की संख्या भी है, अच्छा सवाल है, ठीक है, आसान कंसेप्चुअल सवाल है, मतलब आपको पता होना चाहिए काटना वगैरह, वर्गमूल घनमूल सब। भैया ऊपर भी वर्गमूल है, ऊपर है अंडरूट पांच सौ छिहत्तर बटा नीचे है अंडरूट जीरो पॉइंट तीन छह, पूरे पर अंडरूट आ गया तो पांच सौ छिहत्तर बटा जीरो पॉइंट तीन छह है ये। भैया पूरे पे अंडररूट आ गया पांच छिहत्तर बटा ये। अब नीचे से पॉइंट हटाया, ऊपर एक आया, पॉइंट के बाद दो अंक दो जीरो, ये ऊपर नीचे अंडरूट था, पूरे अंडरूट ले लिया, ठीक है, ये आ गया। पॉइंट नीचे तो ऊपर एक पॉइंट बाद दो दो ज़ीरो। अब इसको काटते हैं बेटा, ध्यान दें, छह से कट रहा है छह बार, छह का भाग दिया नौ छंगारी चौप नहीं, सत्तावन में चौपन घटाऊं बेटा लार कितना रही तीन, तीन लिख दिया छत्तीस, छत्तीस में छह बार, ठीक है। अच्छा फिर कटेगा छह का भाग इसमें दिया एक बार, फिर ये तीन सोलह, ठीक है। काटना खैर मेरे ख्याल से आप लोगों को आता होगा, तो पीछे बचा क्या सोलह इंटू सौ है ये, तो सोलह का वर्गमूल चार, सौ का वर्गमूल दस, आंसर आपके निकल के कितना आ जाएगा बच्चों चालीस। देखो वर्गमूल ऊपर भी था नीचे भी था, मैंने वर्गमूल पूरे पे ले लिया, नीचे पॉइंट हटाया, पॉइंट हटाने के एवज में ऊपर एक पॉइंट के बाद दो अंक दो जीरो, छत्तीस से इसको काटा, ऊपर सोलह रहा, सोलह इंटू सौ, सोलह का वर्गमूल चार, सौ का वर्गमूल दस, चार इंटू दस, चालीस आंसर आ गया। कई बच्चों ने दिया है, शाबाश। चलिए अगला प्रश्न, ये भी अच्छा प्रश्न है, भाजकता के नियम का प्रश्न है भैया, आसान प्रश्न है, अगर सूत्र याद है तो इसमें सूत्र याद होना चाहिए। भाजकता का नियम क्या है याद रखें कि भैया भाज्य बराबर क्या होता है, भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल। भाज्य बराबर क्या होता है, भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल। भाज्य बराबर होता है भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल। तो भाज्य कितना होगा, भाजक कितना है बारह, तो भागफल है चार प्लस शेषफल है तीन, बारह चौक अड़तालीस प्लस तीन, आंसर कितना आया इक्यावन। ठीक है, आंसर निकल के कितना आ गया इक्यावन। अगला प्रश्न करते हैं भैया, गणितीय श्रृंखला आ गई बच्चों। श्रृंखला है चार कॉमा पांच कॉमा तेरह कॉमा चालीस कॉमा एक सौ चार। ठीक है, इसका आंसर बताएं बेटा।
देखो इसमें क्या जुड़ रहा है बेटा, वर्ग संख्या, एक की वर्ग संख्या एक जुड़ी है, फिर दो की वर्ग संख्या दो जुड़ी है, मतलब चार जुड़ी है, फिर सॉरी घन संख्याएं जुड़ रही है, वर्ग संख्या नहीं जुड़ रही, घन संख्या शुरुआत में लगा वर्ग संख्या, लेकिन घन संख्या पहले एक जुड़ा है, आप सीधा ही देख लो ना, पहले एक जुड़ा है, फिर आठ जुड़ा है, फिर सत्ताईस जुड़ा है, फिर चौसठ जुड़ा है। तो ये क्या है, एक की घन संख्या, दो की घन संख्या, तीन की घन संख्या बेटा, चार की घन संख्या, आगे किस किसकी घन संख्या जुड़ेगी, पांच की घन संख्या, पांच की घन संख्या कितनी होगी, एक सौ पच्चीस, पांच उड़ी पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, एक सौ चार प्लस एक सौ पच्चीस, दो सौ उनतीस। चलिए अगला प्रश्न करते हैं बेटा। X comma T comma P, सुनिएगा, X comma T comma P, X कितने नंबर होता है चौबीस, टी कितने नंबर होता है पी, टी बीस, पी कितने नंबर होता है सोलह। क्या हो रहा है बेटा, चार घट रहा है, पहले चार घटा, फिर चार घटा, चार फिर घटाएंगे, सोलह में से चार घटाएंगे, पीछे कितना रहेगा बारह, बारह मतलब क्या हुआ एल। सुनिएगा, अब इसमें कह रहा है ये बिल्कुल आसान है, चारों संख्याओं को जोड़ दिया बाहर वाली को, दो प्लस एक प्लस चार प्लस तीन, तो अंदर वाली संख्या आ गई दस, चार प्लस पांच प्लस पांच प्लस चार, अंदर वाली संख्या आ गई अठारह, तो पांच प्लस छह प्लस चार प्लस सात, ठीक है ना, तो छह और पांच ग्यारह, ग्यारह और सात अठारह, अठारह और चार बाईस, ये आपका आंसर है। बाहर वाली चारों संख्याओं को जोड़ने से भीतर वाली संख्या हमें प्राप्त हो रही है। दिशा दूरी का प्रश्न है बच्चों, करते हैं इसको।
सुनिएगा, कह रहा है सुमित ने पूर्व की ओर छह मीटर चलने के बाद, सबसे पहले हम दिशा सूचक बना देते हैं भैया, उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम, उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम, ठीक है। सुमित ने पूर्व की ओर छह मीटर चलने, यहाँ से छह मीटर पूर्व में चला, ये छह मीटर पूर्व की ओर छह मीटर चलने के बाद दाएँ मुड़कर, दाएँ मतलब राइट हैंड साइड, जीमने हाथ मतलब नीचे, इधर आप खुद को रखोगे तो दाएँ मतलब नीचे, दाएँ मुड़कर छह मीटर चलने के बाद दाएँ मुड़कर पुनः छह मीटर की दूरी तय करता है, यहाँ आ गया छह मीटर। फिर उत्तर दिशा की ओर मुड़कर चौदह मीटर जाता है। उत्तर दिशा कौन सी है, मतलब वापिस यहीं से जाएगा चौदह मीटर। अब पूरा चौदह मीटर जा रहा है बच्चों, तो छह तो वापिस इधर ही गया ना, छह तो, छह तो जो दूरी पहले से आई है, ये, ये दूरी आया है और फिर वापिस गया है, तो छह वापिस चला दिए, दूरी कितनी होगी एक प्रकार से आठ, आठ मीटर हो जाएगी ये दूरी। इसी दिशा पे छह तो ये चला दिया आया, फिर टोटल चौदह चला है तो चौदह माइनस छह, ये दूरी कितनी आठ। तो बताओ सुमित आरंभिक स्थान से कितनी दूरी पर तथा किस दिशा में, ये दूरी पूछ रहा है, समकोण त्रिभुज बन जाएगा। दिशा कौन सी, उत्तर और पूर्व के बीच में है, तो दिशा तो हो गई बच्चों उत्तर पूर्व, और पाइथागोरस प्रमेय लग जाएगा इसमें कि भैया कर्ण का स्क्वायर बराबर क्या होता है, लंब स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब कितना है आठ का स्क्वायर, आधार कितना है छह का स्क्वायर, कर्ण स्क्वायर बराबर चौसठ प्लस छत्तीस, कर्ण स्क्वायर बराबर सौ, कर्ण बराबर वर्ग हटाओगे तो वर्गमूल सौ का वर्गमूल, कर्ण आ गया दस। अब कर्ण आपके पास प्यारे बच्चों दस आ गया, तो दस मीटर, और दिशा कौन सी है उत्तर पूर्व, दस मीटर उत्तर पूर्व। वेरी गुड, खूब सारे बच्चों ने आंसर दिया, शाबाश। चलिए अगला प्रश्न, लास्ट प्रश्न है आज की इस क्लास का, इस टेस्ट पेपर का। कह रहा है देखो इसमें क्या हो रहा है भैया, सबसे पहले देखो इससे ये आकृति बन रही, कैसे बन रही है, कुछ हो ही नहीं रहा इसमें, बस केवल क्या हो रहा है, त्रिभुज वहाँ जा रहा है और ये जो भरा हुआ गोला है ये नीचे आ रहा वृत्त, तो इसमें क्या हो जाएगा, ये इधर चला जाएगा और ये इधर आ जाएगा, प्लस उधर जाएगा जी, तो ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट है। कौन सा ऑप्शन है भैया, सी ऑप्शन है भैया, बिल्कुल करेक्ट, ठीक है। चलिए तो आज की क्लास में यहीं तक, ठीक है।
कल हम लोग फिर नया टेस्ट पेपर लेकर हाजिर होंगे। इन सवालों को आप वापस मिलाएं, सूत्रों को रटाएं। सूत्र Telegram चैनल पर डेली भेज रहे हैं बच्चों। धन्यवाद।